Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 2 of chapter 6, class 9th FMM, what are expense. तो इससे पहले हम लोग एक पार्ट इसका कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो उसको देख लीजिए। एंड इस वाले पार्ट में हम करने वाले हैं Cash Management. तो देखो गाइस, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाके थोड़ा सा बता देती हूँ कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था एक्सपेंस क्या होता है, मतलब जो खर्चे होते हैं। खर्चे हमारे दो टाइप्स के होते हैं, fixed expenses and variable expenses. Fixed मतलब जिनको हम टाल नहीं सकते और वेरिएबल मतलब जिसमें हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया मोटा मोटा। बाकी अगर आपको और भी अच्छे तरीके से पढ़ना है तो आप पहला वाला वीडियो देख लेना। और अभी हम ये वाला शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं Cash Management, कि कैश का मैनेजमेंट कैसे होता है और ये क्या चीज़ होती है। तो चलो शुरू करते हैं। Cash management is how you handle money coming in and money going out. Cash management जो होता है उसका मोटा मोटा मतलब यही होता है कि जितनी मनी आपके पास आ रही है आप उसको किस तरीके से हैंडल कर रहे हो, है ना, किस तरीके से आप उसको इन्वेस्ट कर रहे हो, कैसे उसे सेव कर रहे हो और कितनी चीज़ें कहाँ पे खर्च कर रहे हो। This is basically cash management. और इसको हम कैश फ्लो भी बोलते हैं। अ, मतलब अगर आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में अगर आपके पास इकोनॉमिक्स या फिर कॉमर्स के सब्जेक्ट्स रहते हैं तो आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाओगे कैश फ्लो के बारे में। As you might expect, there are some tools available to help you manage your money cash. One of the best tools is a budget. देखो सबसे पहले अगर हमारे पास मनी होती है, और देखो गाइस हमारे पास इतनी मनी कभी भी नहीं हो सकती है कि हमारे जितने भी अनलिमिटेड वांट्स हैं हम उनको सेटिस्फाई कर लें। वांट्स तो हमेशा ज़्यादा होती है हमारी रिसोर्सेज के मुकाबले अगर हम देखें तो। तो जितने भी, भले दुनिया का करोड़पति इंसान ही क्यों ना हो, उसको भी अपना budget बनाना पड़ता है, है ना, उसको मैनेज करना पड़ता है कि वो कितना पैसा कहाँ पर खर्च करेगा। तो हम भी यहाँ पर budget बनाएंगे और मनी को मैनेज करने का सबसे अच्छा जो टूल है that is budget. तो अभी हम देखेंगे budget क्या होता है। तो a budget is a statement indicating income on one hand and how the income is allocated to various fixed and variable expenses. It indicates the money coming in and money going out in detail. देखो म-, जो budget हो, जो budget होता है वो समझ लो एक स्टेटमेंट होती है जिसमें एक तरफ पे हम सारे इनकम लिखते हैं कि हमारे क्या-क्या इनकम है और दूसरी तरफ पे हम सारे अपने फिक्स्ड एंड वेरिएबल एक्सपेंसेस को लिखते हैं। ओके, कि कितनी मनी आ रही है, कितनी मनी जा रही है, so that you are aware of how your income is being spent and how you may control your expenses if needed. जैसे कि मान लो आप, जैसे कि अगर, अगर देखो आप तो मतलब पैसे से उतना ज़्यादा रिलेटेड नहीं है, बट एग्जांपल जो हम लेने वाले हैं, समझ लो टाइम टेबल है। तो टाइम टेबल में क्या रहता है कि आपको मान लो कि आपका टारगेट है कि आपको छः घंटे आज पढ़ना है, भले आप कोई भी सब्जेक्ट में कितना भी टाइम लगाओ, तो आप ऐसे कर लेते होगे, मतलब I don't know कि कितने लोग करते हैं, बट अगर आपका पूरे दिन का शेड्यूल है तो अगर आप उसमें ये करोगे ना कि आपने कितना टाइम को यूज़ किया, कितने टाइम को आपने फालतू चीज़ों में बर्बाद कर दिया, तो इससे आपको ये पता चलता रहेगा कि आपने कितने टाइम को ठीक से यूटिलाइज किया और कितने टाइम को बर्बाद कर दिया। इसी तरीके से जब हम इनकम को और एक्सपेंसेस को एक कागज़ पर, एक पर्चे पर, एक स्टेटमेंट पर लिख देते हैं ना, तो क्या रहता है, हमें पता चलता रहता है कि कितना पैसा हमारे पास आ रहा है और कितना पैसा जा रहा है। अगर हम देखें आगे तो budget for Mister Ramesh for the month of May 2010, मतलब 2010 के मई के महीने में मिस्टर रमेश के लिए budget बना रहे हैं। और I think यही मिस्टर रमेश आए थे हमारे चैप्टर 5 में, अगर आपको याद हो तो। मनी कमिंग इन, अब मनी उनकी कितनी आ रही है कि अलग-अलग तरीकों से हमें देखने को मिलेगा कि कितनी मनी आ रही है, ठीक है। तो उनकी जो सैलरी है वो 30,000 आती है, उनको कोई भी गिफ्ट या फिर अलाउंस नहीं मिलता, कुछ भी अदर उनको कुछ नहीं मिलता, ठीक है। तो उनको जो मिलती है सिर्फ सैलरी मिलती है, वो भी आफ्टर टैक्स, और आफ्टर टैक्स में जो सैलरी होती है वो नेट पे होती है, है ना। जो, जो ग्रॉस पे में से टैक्सेस को जब हम काट देते हैं तब वो नेट पे बनता है, और इनकी जो सैलरी है वो इनको टैक्सेस कट के ही मिलती है। तो टोटल इनकम इनकी कितनी हो गई, 30,000, मतलब 30,000 की इनकम है इनकी पूरी, ठीक है। अभी हम देखेंगे कि इनकी कितना मनी इनकी जा रही है और कितनी मनी इनकी आ रही है, क्योंकि what we are doing, हम budget बना रहे हैं ना, हम budget बना रहे हैं, तो हमें देखना पड़ेगा कि टोटल हमारे पास कितना है, कितना यहाँ खर्च करना है, कितना ऐसे खर्च करना है, कितना ऐसे खर्च करना है, सब कुछ हमें देखना पड़ेगा। तो अब जो मनी गोइंग आउट हो रही है, मतलब जो मनी जा रही है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो कुछ इनके फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको फिक्स्ड एक्सपेंसेस दिखाए जा रहे हैं। देखो जो इनका प्रोविडेंट फंड, मतलब P I, PYF जो है ये इनका, जो दस हज़ार रुपये लगते हैं, मतलब 10,000 ये उसमें कटवा देते हैं। हाउस लोन जो इनका कटता है वो 5,000 का कटता है। कार लोन जो इनका कटता है वो 5,000 का कटता है। अब इनका जो टोटल मनी है वो कितना हो गया, 20,000 हो गया ना, मतलब कि 30,000 में से इनका 20,000 रुपीज़ किस पे लग गया, PYF पे लग गया, हाउस लोन पे और कार लोन पे, ठीक है। तो ये हो गई इनकी सारी मनी घर से बाहर जा रही है। तो इनके टोटल फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं जिनको ये काट नहीं सकते, ठीक है। तो इनके टोटल फिक्स्ड एक्सपेंसेस कितने हैं, 20,000 के। अगर हम आ जाते हैं वेरिएबल एक्सपेंसेस पे, तो जो फूड है, वैसे तो यार फूड को भी ना वेरिएबल एक्सपेंस नहीं होना चाहिए क्योंकि उसके बिना हमारा काम कहाँ चलने वाला है, है ना। बट फिर भी फूड को इन्होंने वेरिएबल एक्सपेंस पे लिया क्योंकि कभी हम ज़्यादा खाते हैं, कभी हम कम खाते हैं। तो उसका ये एक महीने में लगाते हैं 3000, क्लोथिंग पे ये लगाते हैं 1000, और ईटिंग जब अपने दोस्तों के संग मतलब बाहर जा रहे हैं, फिर बाहर जा रहे हैं अपनी फैमिली के साथ अकेले, तो उसमें भी ये 1000 लगा रहे हैं, और मूवीज़ पर भी ये 1000 लगा देते हैं एक महीने में। तो ये इनके वेरिएबल एक्सपेंसेस हैं। तो टोटल मिला के जो इनके वेरिएबल एक्सपेंसेस है वो कितने हो गए, 6000 के हो गए, 6000 के हो गए। जो इनके फिक्स एक्सपेंसेस थे वो थे 20,000 के, और जो वेरिएबल एक्सपेंसेस आ रहे हैं वो है सिक्स थाउजेंड के, ठीक है। तो टोटल मिला के जो आउट गोइंग है, मतलब जो मनी बाहर जा रही है, फिक्स्ड प्लस वेरिएबल एक्सपेंसेस, वो कितनी हो गई, ट्वेंटी थाउजेंड हो गई, है ना। एनी मनी लेफ्ट ओवर, अब कुछ मनी जो बच रही है, जो कि आपने टोटल इनकम में से जितनी भी मनी बाहर जा रही है उतने में से आपने माइनस करके निकाले, मतलब thirty thousand minus twenty six, twenty six thousand, उसके बाद माइनस करके क्या आया, फोर थाउजेंड आया। तो अब इस फोर थाउजेंड को क्या करेंगे, वो इन्हें सेव करना चाहिए, नहीं। अब देखो ये हमने budget पढ़ा है, I hope आपको समझ में आया होगा। गाइस अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप नोट्स के लिए Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दो, ताकि आने आगे, आगे जो आने वाले जो पार्ट्स हैं वो भी आपको बहुत ईजीली मिल जाए। अभी हम देखेंगे building your own budget. Building your own budget में क्या होता है, मतलब आपने अपना budget जो है वो कैसे बनाते हैं और budget बनाने का क्या पॉइंट है। तो देखो budget जो होता है ना वो एक रोड मैप की तरह होता है। आपको पता होता है कि आपके पास इतने पैसे हैं, इतना यहाँ पर खर्च करना है, इतना ऐसे करना है, इतना वैसे करना है। तो आपको एक रोड मैप मिल जाता है कि आपका ये गोल है और आपको उसको ऐसे अचीव कर पाओगे आप, है ना। और आप जो अपनी स्पेंडिंग है उसको भी कंट्रोल में रखोगे, और you are able to make clear plan decisions on the best way to spend your money and make your money work for you. और आप क्या करोगे, जितना भी पैसा आपके पास आ रहा है उसको आप, अ, सही तरीके से स्पेंड करोगे और ये देखोगे कि मनी आपके लिए वर्क करे, मतलब आप पैसे से पैसा कमा पाओ। अगर आप सेविंग करोगे, आप उसको मान लो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर आप उसको बैंक अकाउंट में इन्वेस्ट कर रहे हो, लगा रहे हो, तो आपसे कुछ ना कुछ आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो इसका मतलब क्या है, you are generating money on money, मतलब आप मनी फ्रॉम मनी, मतलब आप मनी से मनी कमा रहे हो। Another reason to have a budget is that if you are like most people, your money is limited. So it's important to be thoughtful about how you spend your take home pay. देखो ज़्यादातर लोगों को क्या, बल्कि मतलब मेरे हिसाब से दुनिया के जितने भी लोग हैं ना, उनके पास इतनी इनफ मनी कभी भी नहीं हो सकती है कि उनके सारे वांट्स पूरे हो जाएं, क्योंकि वांट्स तो ऐसा नहीं है ना कि आज ही रहने वाली है, वो अगले दिन कुछ नहीं बन जाएगी। तो अगर ऐसा होता है तो हमें अपना budget बनाना चाहिए और देखना चाहिए कि कितना पैसा हमें कहाँ इन्वेस्ट करना है। You have the opportunity to use your decision making skills and choose how you spend your money. आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने डिसीजन मेकिंग स्किल्स को यूज़ करो और एक budget बनाओ ताकि आपको पता चल जाए कि आपको कौन सा पैसा, कितना पैसा कहाँ खर्च करना है।
That's where a budget comes in. It helps you use your money for your needs and wants and achieve your goals. यह आपको मना, आपको मतलब एक तरीके से हेल्प करता है कि आप अपनी नीड्स एंड वांट्स को ध्यान में रखते हुए अपने गोल्स को अचीव कर पाओ। So what does a budget look like? एक budget कैसा दिखता है? तो बहुत सिंपल होता है। Budget के टू पार्ट्स होते हैं। अब देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये आपसे वन मार्क में फिर मतलब पूछा जा सकता है कि budget के कितने पार्ट होते हैं। तो budget के टू पार्ट्स होते हैं, first is income and the second is expenses. The trick is simply to balance the two. आपको क्या करना होता है, आपको दोनों को बैलेंस करना है। मतलब कि अब ये सोचोगे आप कि नहीं मैम भाई ऐसा थोड़े होता है, इनकम हमारी ज़्यादा भी तो हो सकती है, बट आपके जो खर्चे हैं वो इनकम के बराबर होने चाहिए। अगर इनकम ज़्यादा हो रही है, खर्चे कम हो रहे हैं, तो मतलब ये भी जो प्रॉब्लमेटिक वाली बात है। और अगर आपके खर्चे बहुत ज़्यादा हो गए, आपकी इनकम कम है, तो ये भी प्रॉब्लम वाली बात है। तो आपको क्या करना है, दोनों को इक्वल करना है। When they are in balance और you have some surplus left like Mister Ramesh has of rupees four thousand, you are on your way to meeting your goals. और अगर देखो, अगर मैं बोल रही हूँ कि इनकम एंड एक्सपेंस इक्वल होना चाहिए, है ना, तो इसका क्या मतलब है? जहाँ पे मतलब अगर इनकम ज़्यादा हो जाती है तो उस केस में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बट प्रॉब्लम तब आ जाती है जब एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। वैसे तो ज़्यादातर लोगों का यही रहता है कि उनका इनकम एक्सपेंस, मतलब मोटी मोटी बात नॉर्मल यही है कि जनरली इनकम और एक्सपेंसेस जो हमारे बराबर होने चाहिए। और अगर किसी के इनकम सरप्लस होती है, मतलब ज़्यादा होती है, तो it's good, आपके लिए अच्छी बात है और आप उसको सेव करो, क्योंकि आगे ना जाके कहीं ना कहीं वो आपको एक्सपेंस एक्सपेंस उसको करना ही है, उसको खर्चा करना ही है। The things that are important to you, notice under fixed expenses the very first item limited. अब देखो, अभी मेरे यहाँ से मुंह से गलती से प्रोविडेंट फंड निकल गया था, आप लोगों ने नोटिस किया या नहीं पता नहीं। और यहाँ पे पे योरसेल्फ फर्स्ट लिखा था, यहाँ पे जो मैं दिखाती हूँ अभी क्या था वो, देखो तो मैंने यहाँ पे बताना नहीं था, मुझे पहले से मुझे पता था कि बाद में मुझे समझाना है। तो जो PYF है इसका क्या मतलब है, इसको हम समझने वाले हैं नीचे, तो वीडियो को पूरा देखते रहो तभी समझ में आएगा कि क्या है ये, ठीक है। तो अभी हम पढ़ने वाले हैं PYF। PYF का मतलब होता है पे योरसेल्फ फर्स्ट। देखो सबसे पहले बंदा क्यों कमा रहा है, दिन रात गधों की तरह काम करके, वो खुद को भी तो खर्च, मतलब खुद पर भी तो स्पेंड करेगा, है ना। खाना खाएगा, कपड़े पहनेगा, घर में रहेगा, बाहर घूमेगा और कुछ भी करेगा। मतलब आपको सबसे पहले अपने ऊपर इन्वेस्ट करना है, मतलब आपको अपने को पैसा देना है। पे योरसेल्फ फर्स्ट, बहुत ही सिंपल और इफेक्टिव आइडिया है, जहाँ पे you don't have a choice about paying tax. यहाँ पर मतलब ऐसा नहीं है कि आपको टैक्सेस पे नहीं करने पड़ेंगे और ऐसा कुछ नहीं, it has to be paid to the government, आपको पे करना ही पड़ेगा गवर्नमेंट को। तो pay yourself first is the secret to getting what you want and becoming a disciplined saver. Pay yourself first का मतलब है कि आपको अपने को देने के साथ साथ आपको बचत वगैरह भी करते रहना है, ठीक है ना। और इसमें आपको क्या है कि अगर आप अपने को पे कर रहे हो तो आपको एक मतलब एक अच्छी चीज़ होती है ये, और आप एक डिसिप्लिन सेवर बन जाते हो, आप मनी को सेव करने लगते हो। Saving is simply setting aside money to spend later. Saving का क्या मतलब होता है कि आप मनी को जो है वो अलग रख रहे हो ताकि जब मुझे नीड हो तो मैं इसको यूज़ कर सकूं। It's a simple trick to grow your money and become wealthy. The more you save the money the more you have to meet your goals in your life. जितना आप पैसे को बचा लोगे और जब भी तभी आपको जब ज़रूरत पड़े, पड़ेगी तो आप उसको अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे। Pay yourself first follows the same principle. Don't give yourself a choice. Make it a regular part of your budget to set aside some money to save. Pay yourself first का जो सबसे पहला मतलब जो प्रिंसिपल, जो सबसे इम्पोर्टेंट जो प्रिंसिपल अगर हम मैं मेरे हिसाब से इम्पोर्टेंट जो प्रिंसिपल है वो यही है कि आपको सबसे पहले कुछ मनी को सेव करना है। अगर आप मतलब आप अभी नाइन्थ क्लास में हैं तो जितने भी बच्चों को अगर पॉकेट मनी मिलती है तो आप भले आपको सौ ही रुपये मिले या पचास ही रुपये मिले, आप भले ना दो ही रुपये बचाओ, बट बचाओ ज़रूर। मतलब हर दिन ना मतलब बचाओ ज़रूर। मतलब बचाने का ऐसा मतलब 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 मैं बार बार बोल रही हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा फोकस करना चाहती हूँ इस बात पर कि आप लोगों को ज़्यादा ऑप्शन अपने आप को देना नहीं है। ज-, जैसे इम्पोर्टेंट, जितना इम्पोर्टेंट पानी पीना, खाना खाना है, उतना इम्पोर्टेंट लाइफ में पैसे को सेव करना भी होना चाहिए, क्योंकि यही मनी है जो आपको फ्यूचर में हेल्प करेगा। आपके पास भले ही कितना ही पैसा हो पर सर्कमस्टांसेस हर समय सेम नहीं रहते, और आपकी एक बहुत अच्छी आदत भी डेवलप हो जाएगी कि आप मनी को सेव कर रहे हो। Saving is extremely important to meet your goals, जैसे कि यहाँ पर ऑल्सो लिखा हुआ है। So the moment you earn money, first decide to set certain amount aside as pay yourself first, which essentially means saving money. Think of it as a bill you owe to yourself. मान लो, अ, कि क्या रहता है कि आपको अपने को बिल पे करना है। जैसे कि मान लो कि मेरे घर में कहीं, उम, बहुत सारे पैसे रखे हैं, तो मान लो कि मैंने, मेरी मम्मी ने दस रुपये निकाल के रख दिया। अगर उन्हें पता है ना कि दस रुपये वहाँ पे रखे हैं तो वो उसको भी खर्च कर देंगे, है ना। हम लोग खर्च कर देंगे, हम लोग कहेंगे नहीं दस रुपये रखे चलो कुछ ले, बट नहीं, आपको क्या करना है, समझ लो कि आपको किसी को उधारी, आपको किसी का कर्ज पे करना है, और अगर आपने वो लोन पे नहीं किया तो मतलब बहुत ही बुरा हो जाएगा। तो आप उसको दबा के साइड में रख दो, जिसको आपको पलट के देखना भी नहीं है जब तक कि आपको बहुत एक्सट्रीम नीड ना हो उसकी। ऐसे ही होती है गाइस सेविंग। वरना अगर हमारे पास कुछ भी पैसे पड़े रहते हैं ना, छोटी सी जरूरत पड़ती है ना, एकदम से माइंड में आता है कि चलो ये खा लेते हैं वो खा लेते हैं, तुरंत ही हम पैसे को निकाल के खर्च कर देते हैं। बट आपको थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रहना है इस चीज़ पर, तभी आप अच्छे से सेव कर पाओगे।
Why? Because, uh, it's the PYF, pay yourself money in your plan that helps you reach your goals. आपको यही जो मनी है ना फ्यूचर में आपको रीच, uh, अपने गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। Put the saved amount in a bank or some other forms of investment and let the money grow. आपको पता है जो बॉ-, वॉरेन बफेट है, जिनको सब कोई जानते हैं, दुनिया में तीसरे चौथे नंबर के सबसे ज़्यादा मतलब अमीर इंसान बन चुके हैं वो, वो उन्होंने ग्या-, जब वो ग्यारह साल के थे तभी से उन्होंने शेयर मार्केट में पैसा लगाना शुरू कर दिया था। और वो इस बात पर भी वो मतलब दुख जताते हैं कि मैंने उससे पहले क्यों नहीं पैसा इन्वेस्ट किया, क्योंकि अपनी लाइफ के, और देखो सबसे पहले तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किया उन्होंने, और जब अपनी लाइफ के चालीस पैंतालीस पचास साल के पड़ाव में आए तभी उनको उसका बेनिफिट मिला। क्यों? क्योंकि उन्होंने ग्यारह साल की उम्र से उसको सेव कर रहे थे, पैसे को कहीं इन्वेस्ट कर रहे थे। तो आपको भी मनी को सेव करके उसको इन्वेस्ट भी करना है ताकि मनी ग्रो भी करे। ऐसा नहीं कि आपने अपने गुल्लक में रख दिया, अपने पर्स में रख दिया तो फिर उसका कोई फायदा नहीं है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट आप क्यों पढ़ रहे हो अगर आपको वही काम करना है जो अनपढ़ लोग भी कर सकते हैं? नहीं, आपको कहीं इन्वेस्ट करना है। आप नाइन्थ क्लास में हो, आपका बैंक अकाउंट ऑफकोर्स होगा तो आप उसमें जमा कराओ। Begin from the day you earn to pay yourself first. अब यहाँ पर क्या लिखा है कि जिस दिन से आप कमाना शुरू करते हो ना, उस दिन से आप बचाना शुरू कर दो। और अगर आपने फिफ्थ चैप्टर के वीडियोस देखे हैं तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि अर्न क्या करते हैं हम, इनकम। और इनकम में क्या आता है, कोई गिफ्ट भी अगर हमें कोई दे रहा है दैट इज ऑल्सो इनकम। तो अगर किसी ने आपको कुछ पैसे वाला गिफ्ट दिया है तो आपको उसमें से भी पैसे बचाने हैं। ऐसा नहीं है कि चलो जल्दी से जाके कपड़ा खरीद लाती हूँ या जल्दी से जाके कुछ और खा लेती हूँ या लेता हूँ, ठीक है ना। The earlier you develop the habit of saving, which is essentially what pay yourself first, is the better off you will be in future. India's top businessmen like Tata's Birla and Ambani's have diversified their businesses and became one of the richest people in the world only by their planning skills in the management of money and resources. ये क्या बोल रहे हैं कि इंडिया के भी अगर देख लो या फिर वर्ल्ड के भी आप देख लो, जो टॉप बिजनेसमैन होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, उनकी प्लानिंग स्किल्स जो होती हैं, ऐसा नहीं है कि कोई आइडिया उनके दिमाग में आया तो वो उसको रहने देते हैं, नहीं, उनको वो सोचते हैं उसके बारे में, बताते हैं, लोगों से पूछते हैं, उस पर डिस्कस करते हैं और उसके बाद वो दुनिया के सामने उसको लॉन्च करते हैं। वो चले ना चले तो बात की बात है ना, आप कम से कम करना तो शुरू करो। इसलिए आप सेव करना भी शुरू करो। मनी कैसे ग्रो होगी, कितनी तेजी से होगी या धीरे होगी, ये देख लेंगे। लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट अगर आप कर रहे हो तो आपका पैसा ज़रूरत से ज़्यादा ही बढ़ेगा, और अगर आप शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट कर रहे हो तो ज़्यादातर, अ, लॉस होने के चांसेस रहते हैं। तो बट उसको अभी छोड़ो, सेविंग करना शुरू करो। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, अगर आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट के स्टूडेंट हो तो आपको ये बात सबसे इंपॉर्टेंट अपनी लाइफ में गांठ बांधनी चाहिए कि आपको सेविंग हर दिन करनी है। जब भी आप अर्न कर रहे हो, कुछ भी आपको मिल रहा है तो उसमें से आपको सेव ज़रूर करना है। So earn, spend, but remember it's important that you save, ठीक है। कमाओ, खर्च करो, पर आपको सेव ज़रूर करना है। एंड यहीं पर ये चैप्टर फिनिश हो जाता है। Thank you so much for watching. अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना। और अगर कोई भी डाउट हो तो ज़रूर पूछना, ठीक है, मैं आपको बता दूंगी। और आपको अच्छे से पता है कि मैं कितनी एक्टिव रहती हूँ। चलो बाय बाय, मिलेंगे किसी और वीडियो में।